हेलो स्टूडेंट्स, अब हम लेते हैं साइकस का जो आंतरिक संरचना है या एनाटमी है, इंटरनल स्ट्रक्चर है, वो किस प्रकार दिखाई देता है। तो इसके जैसे हमने पढ़ा कि मुख्य तीन भाग होते हैं, रूट्स जो कि दो प्रकार की होती हैं, स्टेम जो अनब्रांच्ड होती है और लीव्स, क्राउन ऑफ लीव्स जो ऊपर अनब्रांच स्टेम के ऊपर दिखाई देती हैं। तो लीव्स जो हैं वो पिनेटली कंपाउंड होती हैं। तो आ, हम शुरू करते हैं इसकी रूट से। तो नॉर्मल रूट पहले हम लेते हैं। तो इंटरनल स्ट्रक्चर अगर नॉर्मल रूट का हम देखें तो इस प्रकार देखिए दिखाई देता है नॉर्मल रूट, जिसमें बाहर की तरफ ये रूट हेयर्स हैं और पूरा पैरेन्काइमेटस इसका कॉर्टेक्स है। स्टार्च इसमें पाई जाती हैं, starch containing cells, intercellular spaces भी पाई जाती हैं, पेरीसाइकिल, एंडोडर्मिस, फ्लोएम, जैसे ये डाई आर्क कंडीशन इसमें दिखाई दे रही है। दो जाइलम के बंडल्स हैं और दो फ्लोएम के ना। तो ये और इसकी जो रूट है वो भी एंजियोस्पर्म्स के प्रकार की होती है। रेडियल बंडल्स इसमें पाए जाते हैं, मतलब फ्लोएम और जाइलम अलग-अलग हैं। जैसे कि इसमें दिखाई दे रहा है कि जाइलम जो है वो अंदर जो है वो मेटाजाइलम है, बाहर की तरफ पेरीफ्री की तरफ प्रोटोजाइलम है। तो इसको एक्सआर कंडीशन कहते हैं। तो एक्सआर कंडीशन इसमें पाई जाती है। अब इसमें टैनिन सेल्स भी पाई जाती हैं, म्यूसिलेजिनस और स्टार्च सेल्स भी इसमें देखी गई हैं। आ, इसमें सेकेंडरी ग्रोथ जो है वो भी काफ़ी देखी जाती है, जो नॉर्मल होती हैं रूट उसमें इस प्रकार से आ, जैसे देखिए इसमें बीच में पिथ है और और जो जाइलम है वो काफ़ी बढ़ गया है, चारों तरफ दिखाई दे रहा है। अब दो बंडल्स ना रह के वो पूरा गोल में ये जाइलम और बीच बीच में फ्लोएम दिखाई दे रहा है। कोरोलॉइड रूट को यदि हम देखें तो कोरोलॉइड रूट जो है वो आ, इस प्रकार का दिखाई देता है। देखिए तो कोरोलॉइड रूट में जनरली ट्राई कंडीशन देखी जाती है, जैसे इसमें दिखाई दे रही है। वेस्कुलर वही रेडियल और एक्सार कंडीशन, जिसमें मेटाजाइलम अंदर पिथ की तरफ और प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ, और ये बीच में एक क्षेत्र जो है वो दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये वाला, ये है एल्गल जोन। तो ये एल्गल जोन जो है जिसमें एल्गी के फिलामेंट्स दिखाई दे रहे हैं, और इसके अलावा जो नॉर्मल जो रूट है उसमें जैसे टैनिन्स हैं और कुछ रेफाइड्स वगैरह, वो भी इसमें नज़र आते हैं। पर इसमें क्या डिफरेंस है, देखिए, एक तो ट्रायार्क कंडीशन और दूसरा ये कि एल्गल जोन इसमें है। और दूसरा एक और तीसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि बाहर की तरफ जो सेल्स हैं वो उसके अंदर ये क्लोरोफिल दिखाई दे रही है। ये देखिए, ये क्लोरोफिलस सेल्स इसमें हैं। तो ये पार्टली फोटोसिंथेटिक जो है वो भी होती हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट इसका करेक्टर है। अब हम यदि इसकी स्टेम को देखें तो स्टेम जो है वो काफ़ी डायकॉट स्टेम जो एंजियोस्पर्म्स की होती है उससे मिलती जुलती होती है। इसके अंदर आ, बाहर की ये देखें आ, इस प्रकार की दिखाई देती है, देखिए ना। और इसमें जैसे इसमें आपको दिखाई नहीं दे रहा है, यंग स्टेम को यदि हम देखें तो इसमें रिंग ऑफ वेस्कुलर बंडल्स ऐसे ही रिंग में अरेंज होती है जैसे डायकॉट स्टेम है, और इसमें इस प्रकार से ये जो है वो है। तो यंग स्टेम में इस प्रकार का दिखाई देगा। इसके अलावा इसमें म्यूसिलेज कैनाल्स, जैसे ये म्यूसिलेज कैनाल दिखाई दे रही है जिसमें एपिथेलियल सेल्स और सैगो वाली सेल जो है वो भी इसमें हैं स्टेम में, और काफ़ी वेस्कुलर बंडल जो रिंग में अरेंज्ड हैं वो दिखाई देते हैं। इसके अलावा इसकी खास बात है कि स्टेम में लीफ ट्रेसेस दिखाई देते हैं। जो भी लीव्स को वेस्कुलर बंडल जाता है वो लीफ ट्रेस के रूप में स्टेम पे दिखाई देता है। अब ये लीफ ट्रेस जो हैं वो करेक्टर टेरिडोफाइट्स से मिलता जुलता होता है। तो टेरिडोफाइट्स का जो करेक्टर है वो इसमें देखा जाता है। अब ये वैस्कुलर बंडल जो है वो स्टेम में इसमें दिख रहा है। तो जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम भी इसमें पाया जाता है जो एक्टिव होता है और इसमें भी एनुलर रिंग्स जो हैं वो बनती हैं, म्यूसिलेजिनस सेल्स होती हैं। तो इस प्रकार के इसमें ओल्ड स्टेम यदि हम देखें तो इस प्रकार का दिखाई देता है, जिसमें कि जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम इस प्रकार कई रिंग्स इसमें दिखाई देते हैं। और लीफ ट्रेसेस भी देखिए कॉर्टेक्स की तरफ दिखाई दे रहे हैं। तो ये एक इसका इम्पोर्टेंट फीचर है। ये देखिए किस प्रकार से एक जो लीफ ट्रेस है वो पूरा लीफ को कवर करके फिर यहाँ से ये जो है वो लीफ गर्डल इसने बना दिया और यहाँ से फिर ये बाहर लीफ में गया। तो ऐसा गर्डलिंग जो है वो भी इसमें दिखाई देता है। सेकेंडरी ग्रोथ जो है वो डायकॉट्स में जैसे होती है वैसे ही साइकस में भी पाई जाती है। ये देखिए इसमें सेकेंडरी वैस्कुलर ग्रोथ जो है वो दिखाई दे रही है, जिसमें एनुलर रिंग्स बन रही हैं। और ये जो एक्टिविटी है ये इंटरफेसिकुलर और इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम जो है वो यूनाइट हो जाते हैं और रिंग बनाते हैं, जैसे डायकॉट्स में हमने आ, देखा है। तो वैसे ही इसमें भी अंदर की तरफ फिर जाइलम बनता है, बाहर फ्लोएम बनता है। कुछ ये जो कैम्बियम की एक्टिविटी है ये थोड़े समय के लिए होती है, उसके बाद रिंग जो है वो अपना काम करना बंद कर देती है। फिर सेकंड कैम्बियम रिंग उसके बाहर बनती है और फिर वो वापस जाइलम अंदर की तरफ और बाहर, तो कैम्बियम रिंग्स जो हैं वो बनती रहती हैं। इससे लीफ इसका जो स्टेम का एज जो है वो भी हम पता कर सकते हैं। तो इसमें हमने ये देखा। अब हम इसके बाद इसके लीफ का स्ट्रक्चर देखेंगे।